हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपसे बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे चर्चा करने जा रहा हूं, तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और इसे बीच में स्किप कर देंगे तो बहुत सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप मिस कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपने टाइटल में देख लिया, शीर्षक में देख लिया, आज मैं Builder Buyer Agreement के बारे में बात करने जा रहा हूँ इस वीडियो में। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ज़रूर। और तो चलिए दोस्तों, इस चर्चा को स्टार्ट करते हैं। पहले तो देखिए, Builder Buyer Agreement क्या होता है। हम सरल सी शब्द, शब्दावली में बताएं तो Builder Buyer Agreement कुछ नहीं है, जैसे हम कोई भी एग्रीमेंट करते हैं दो पार्टीज़ के बीच में, उसी तरह का एक एग्रीमेंट है जिसमें कुछ एक पार्टी की शर्तें होती हैं और दूसरी पार्टी की कुछ शर्तें होती हैं, जिसके हिसाब से हमें आगे कमिटमेंट, मतलब जो भी हमने करे करा है वो कमिटमेंट हमें फुलफ़िल करना होता है। तो इसी तरह ही Builder Buyer Agreement में भी बिल्डर आपसे कुछ कमिटमेंट करता है और आपसे भी कुछ कमिटमेंट लेता है। पर देखा गया है कि Builder Buyer Agreement में जो शर्तें होती हैं वो एक तरफा ही होती हैं। ऑल्दो RERA एक्ट आने के बाद आ, कुछ चेंजेस आए हैं, बट फिर भी हाल फिलहाल भी यही देखा जा रहा है कि Builder Buyer Agreement में जो भी चीज़ें हैं वो एक्चुअल में मनमानी के तौर पे ही बिल्डर के द्वारा आप पे थोप दी गई थोप दी जाती हैं। तो देखिए, पूरा तो हम एक एक पॉइंट पे नहीं चर्चा कर सकते इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा नहीं तो। तो मैं कुछ पॉइंट्स चुने हैं, तो उनको आप पॉइंट्स को ध्यान रखें। तो आप उन्हीं पॉइंट पे अगर ध्यान दे देंगे Builder Buyer Agreement करते समय तो आप काफ़ी चीज़ों से बच सकते हैं, मतलब जो बिल्डर की धोखाधड़ी है उससे बच सकते हैं। तो पहला तो होता है, देखिए, mainly mainly delay penalty. Delay penalty clause क्या है कि अगर बिल्डर आपको पोजीशन देने में डिले करता है तो उसको कितना परसेंटेज आपको देना पड़ रहा है, और अगर आपकी तरफ से पेमेंट डिले होती है तो आपको बिल्डर को कितना परसेंटेज पैसा पे करना पड़ रहा है। तो ये ज़रूर है, सबसे पहला पॉइंट आप इस पर ध्यान रखिए। अगर आपसे बिल्डर डिले पे इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है अठारह परसेंट, तो उसको भी जाहिर सी बात है अगर वो डिले करता है तो आपका जो भी अमाउंट है उस पर उसको अठारह परसेंट इंटरेस्ट पे करना बनता है। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिए। और दूसरे अगर हम बात करें तो जैसे अगर हम दूसरे पॉइंट पे ध्यान आगे बढ़े तो उस पर हम चर्चा करेंगे कारपेट एरिया की। ऑल्दो आप वैसे RERA एक्ट आने के बाद कारपेट एरिया मेंशन करता है बिल्डर, बट आपको फिर भी ध्यान देना है जो आप फ्लैट ले रहे हैं, जो कि कारपेट एरिया या उसका सुपर एरिया जो भी आपको दिखाया गया था जब बुकिंग करने में या ब्राउशर में जो चीज़ें दिखाई गई थी, वो ही बाकायदा उस Builder Buyer Agreement में मेंशन है या नहीं है। तो इस चीज़ का भी खास आपको ध्यान देना है कि कारपेट एरिया जो भी दिखाया गया था बुकिंग करने के समय वो उसमें मेंशन होना चाहिए सेम ही Builder Buyer Agreement में। और तीसरा हम आ जाते हैं पेमेंट प्लान के लिए। कई बार क्या होता है कि आपको अट्रैक्ट करने के लिए बिल्डर बहुत तरीके के पेमेंट प्लान लेके आ जाते हैं, सबवेंशन स्कीमें लेके आ जाते हैं, तरह तरह के हथकंडे लेके आते हैं। तो वो भी आपको देखना है कि जब आप Builder Buyer Agreement करने जा रहे हैं तो जो आपने प्लान चुना है वो मेंशन किया गया है Builder Buyer Agreement में कि नहीं मेंशन किया गया है। तो तीन पॉइंट आपको मैंने बता दिए, एक आपको मैंने डिले पेनल्टी का, एक आपको मैंने कारपेट एरिया का फ्लैट का, तीसरा आपको मैंने पेमेंट प्लान का। और अगर चौथे के ऊपर हम आते हैं तो चौथा ऐसे है कि पार्किंग। अगर देखिए पार्किंग, खासकर पार्किंग अगर आपने पहले ही पार्किंग का पे किया है, पार्किंग देख के उस फ्लैट फ्लैट कोई बुक किया है या चाहे कमर्शियल एरिया बुक किया है, तो उसमें पार्किंग का भी मेंशन होना चाहिए Builder Buyer Agreement में। और यहाँ पे देखिए मैं खासकर बात कर रहा हूँ अफोर्डेबल के लिए। अगर Haryana में जो अफोर्डेबल स्कीम आ रही है तो उसमें पार्किंग देखा गया है Builder Buyer Agreement के बाद में बेची जा रही है। तो कोशिश कीजिए कि किसी तरह से वो Builder Buyer Agreement में ही इंक्लूड हो जाए। अगर वो नहीं हो पाती तो कम से कम आपकी जब भी कन्वेंस डीड होती है, जब भी आपको पोजीशन मिलती है बिल्डर की तरफ से, तो वो पार्किंग स्लॉट जिसके लिए आपने पैसा दिया हुआ है बिल्डर को और जिसके लिए आपको शायद बिल्डर की तरफ से कुछ लेटर हेड या कुछ भी रिटर्न डॉक्यूमेंट मिला है, तो उस पार्किंग स्लॉट को आप अपनी रजिस्ट्री में ज़रूर डलवा लीजिए, क्योंकि कल को इससे नहीं तो आपको कोई फ्यूचर में प्रॉब्लम फेस आउट ना करनी पड़े। तो इसलिए वो पार्किंग के स्लॉट्स को अपने अ, अगर Builder Buyer Agreement में नहीं हो पाया तो उसको कम से कम कन्वेंस डीड में ज़रूर डलवा लीजिए। और ख़ासकर ये हिदायत Affordablehousing वालों को है जो कि बाद में पेड पार्किंग ले रहे हैं, Builder Buyer Agreement होने के बाद वो जो पार्किंग ले रही हैं। और अब उसके बाद अगर हम पाँचवें पॉइंट पे आ जाते हैं तो उसके अगर मुख्यतः बात करें तो देखिए बिल्डर ने आपको जब ऐड किया, ब्रोशर दिखाया, तो उसमें बोला कि मैं ये कंस्ट्रक्शन करूँगा, मैं बाई वन करूँगा, मैं फलाना करूँगा, मैं इंटरनल वॉल्स पे ये इस तरह की टाइल लगाऊंगा, इस तरह का टेक्सचर पेंट लगाऊंगा। तो जो जो चीज़ें उसके ब्राउशर में वहाँ मेंशन की गई थी वो ही Builder Buyer Agreement में होनी चाहिए। तो इस चीज़ का भी आपको खासकर ध्यान देना है। तो इस चीज़ के बारे में भी बिल्कुल आपको मतलब सतर्क रहना है कि ये चीज़ें उसके अंदर मेंशन है। तो इसी तरह से मुख्यतः चार पांच चीज़ें हैं जो कि आपको बिल्कुल देखनी है Builder Buyer Agreement के लिए। अगर बाय the way आपको Affordablehousing में आप Builder Buyer Agreement करने जा रहे हैं, आपको बोला गया कि भैया मैं टोकन ले लूँ Builder Buyer Agreement के लिए, आपको फलाना फलाना जगह पे इस तहसील में आना है, तो आपका राइट बनता है आप वो Builder Buyer Agreement साइन करने से पहले बिल्डर से बोलिए कि मुझे उस ड्राफ्ट को भेजिए, मैं अपने लीगल से इसमें चीज़ें देखूंगा और फिर ही मैं उस एग्रीमेंट के लिए आपसे आगे बढ़ सकता हूँ। तो क्योंकि Builder Buyer Agreement एक तरफा नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए आपको समय चाहिए, क्योंकि इस Builderbuyeragreement लेंथी होता है, उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें लिखी होती हैं कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए, तो कि जिससे वो आपको समझना है। तो इसलिए मैं तो ये कहूँगा कि देखिए, अगर किसी को लॉयर को भी अगर कोई आपको थोड़ा बहुत फीस करके अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती तो आप उनसे पूछ सकते हैं, या फिर किसी अच्छे कंसल्टेंट से, प्रॉपर्टी कंसल्टेंट से राय ले सकते हैं कि भैया ये क्लॉज मुझे समझ नहीं आ रहा है Builder Buyer Agreement में, ये क्लॉज के साथ मुझे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो इस तरह की कुछ बारीकियां हैं जिसको आपको बहुत खासकर ध्यान रखना है किसी भी Builder Buyer Agreement में जाते समय, जैसे कोई भी प्रॉपर्टी आपने ली है तो ये आपको बहुत ज़्यादा मुख्यतः ध्यान रखना है। तो ये चार पांच मोटे मोटे पॉइंट हैं, वैसे पॉइंट तो काफ़ी हैं जिन पे आ, आप देख सकते हैं। जैसे FAR की भी बात करें तो हाल फ़िलहाल में अगर हम Gurgaon की बात करें तो Gurgaon में FAR बढ़ रहा है। अब क्या होता है कि कई बार Builder Buyer Agreement करते समय FAR के जो भी बढ़ने के बाद जो भी चेंजेस होने हैं तो बिल्डर उसके लिए भी आपसे एक तरह से पहले एडवांस में आपसे एक Builder Buyer Agreement में एक दो पैरा में ही ऐसा कुछ लिख देंगे कि भाई FAR बढ़ेगा तो हम फलाना इसमें लेआउट में चेंजेस कर सकते हैं या नहीं, या ऐसे कुछ प्लान लेआउट चेंज हो जाएगा या कुछ भी हो सकता है, या कॉमन जो आपका क्लब हाउस वगैरह है, जो भी कॉमन एरिया फैसिलिटी हम शेयर भी कर सकते हैं, हम मार्केट में, मतलब कहने का मतलब क्लब हाउस के लिए बाहर के लोगों को भी हम उसमें एंट्री दे सकते हैं। तो इस तरह के भी कुछ क्लॉजेस होते हैं, तो उनको भी आपको ब्रीफली पढ़ना है। और इस तरह के क्लॉज हों तो आप ऑब्वियसली उन पे ना जाएं, ऐसे Builder Buyer Agreement पे साइन ना करें। तो ये कुछ कुछ बारीकियां FAR का भी बहुत ध्यान रखें, जैसे खासकर जब FAR चेंज हो रहा हो उस एरिया में, जब बिल्डर को तो ऑलरेडी पता ही होता है, क्योंकि ये सारे जो चेंजेस होते हैं ये गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बना के ये सब बिल्डर फर्म्स ही करवाती हैं और बहुत से लोग भी होते हैं इसमें शामिल, बट बिल्डर्स का प्रेशर ज़्यादा होता है, FAR बढ़ने में उनको मुनाफा ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा फ्लैट बना सकते हैं उतने ही एरिया में। तो ऑब्वियसली बात है कि इसके ऊपर बिल्डर का ज़्यादा प्रेशर होता है जब FAR बढ़ाने की बातें आती हैं। तो FAR जब बढ़ने का हो और इस तरह का क्लॉज भी ना हो कि कल को पता चले आपने जब फ्लैट बुक किया था उस सोसाइटी में 500 फ्लैट थे और जब बन FAR बढ़ने के बाद वहाँ पे बिल्डर ने 600 फ्लैट बना दिए, या मतलब और चीज़ें जो एमिनिटीज़ थी वहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया। तो ये सारी चीज़ें हैं, आपको ध्यान रखनी है। और जब भी आप Builder Buyer Agreement में जा रही हैं तो ब्लाइंडली उसको बस ये नहीं सोचना कि वो पेजेस हैं, ए, मतलब ए, बीस पेज साइन कर लिया और अपना मेरा काम हो गया। आपको ये चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि इसी से आपकी भविष्य में प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ेगी या मतलब उसी हिसाब से डिपेंड करेगी कि आपकी जो भी चीज़ें निकल के आ रही हैं, जो भी आपका फ्लैट फाइनल लेके निकल के आ रहा है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी, तो उसी के ऊपर सारी प्रॉपर्टी की वैल्यू डिपेंड करती हैं। तो इसलिए आप इसको Builder Buyer Agreement को एक सिर्फ एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट की तरह ना लें। और मैं तो ये कहूँगा कि आप किसी जब Builderbuyeragreement के लिए जा रहे हैं तो कृपया उससे बिल्डर से बोलिए कि इसका ड्राफ्ट मुझे भेज दीजिए, मैं अपनी लीगल एडवाइज़र से उसको पढ़ाऊँगा या मतलब उसको स्टडी करूँगा, फिर ही आपसे Builderbuyeragreement के लिए जाऊँगा। तो ये कुछ कुछ बारीकियाँ हैं जिनका बहुत ध्यान रखें और मैं आशा करता हूँ कि आप इससे जो आगे आने वाले समय में इन चीज़ों का बिल्कुल ध्यान रखेंगे। जिन्होंने भी Builderbuyeragreement के लिए जाना है वो इन चीज़ों का खासकर ध्यान रखेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको इस वीडियो के माध्यम से मैंने काफ़ी हद तक Builderbuyeragreement की बारीकियाँ, कुछ एक एक मेन पॉइंट बता दिए हैं जिनका आपको खासकर ध्यान रखना है, और जिससे कि आपकी प्रॉपर्टी में जैसे जो फ्रॉड्स होते हैं, जो भी देखे जाते हैं वो आ, कम से कम हो जाएं, और आपको जो भी मतलब आपने जो चीज़ सोच के ली थी, जो अब आपने जब ब्राउज़र में वो चीज़ या फ्लैट देखा था, जब वो लेआउट देखा था, जो आपको बाकायदा देखने के बाद पसंद आया था, वही आपको मिले। तो इस तरह से Builderbuyeragreement की बारीकियों पे बहुत आपको ध्यान दे, देना है। ये एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट की तरह इसको बिल्कुल नहीं लेना है। दोस्तों, मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि देखिए, अब Builderbuyeragreement को भी फ्रेम आउट करने के लिए एक सिंगल फ्रेम में करने के लिए बेसिकली जद्दोजहद जाहिर है। एक केस चल रहा है हमारा सुप्रीम कोर्ट में, ऑलरेडी केस चल रहा है और जिसकी डिटेलिंग आपको मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही होगी, आप देखें तो ये न्यूज़ भी आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ये डिटेलिंग आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इसमें यही कोशिश की जा रही है कि Builderbuyeragreement को जितना सरल हो सके, छः से सात पन्ने का Builderbuyeragreement हो और एक फॉर्मेट हो, एक सिलेक्टेड फॉर्मेट हो जो कि हर एक स्टेट में एक ही तरह का एक फॉर्मेट हो और हर एक बिल्डर के लिए वही इम्प्लीमेंटेड रहे। तो गवर्नमेंट देखिए और कुछ लोग अच्छे जो इस तरह का कार्य कर रहे हैं वो तो अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं, पर जब तक ये चीज़ें मैं कहता हूँ कि रोल आउट नहीं होती, इनके ऊपर एक कॉन्क्रीट डिसीजन नहीं आता या लॉ नहीं बनता, तब तक आपको, जैसे मैंने आपको बताया, कुछ बारीकियाँ बताई और कुछ आप अपनी तरफ से भी सतर्कता बरतते हुए जब Builderbuyeragreement के लिए जाएं तो बिल्कुल ध्यानपूर्वक ही उसको आ, साइन करें, उसे पढ़ें, उसे समझें, उसके क्लॉज को आ, जो नहीं समझ आ रहा उस क्लॉज को आप किसी लीगल एडवाइज़र की राय ले लें या फिर किसी अच्छे कंसल्टेंट की राय लेके उसके मतलब उसका क्लियरेंस लेके तभी आगे बढ़ें।
तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो जो डिटेलिंग मैंने दी है वो पसंद आई होगी। और देखिए, अगर आपको ये वीडियो वाकई में पसंद आया है या आप मेरी बात पे एग्री कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को में अपना कमेंट येस डाल सकते हैं, जिससे मैं समझ जाऊंगा कि आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है और आप मेरी बात से बिल्कुल एग्री करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं और अब आपको जल्द मिलेंगे ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक दोस्तों bye bye and take care.